Hello everyone, welcome back to nursing zone. आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज का हमारा टॉपिक है Blood circulation या फिर doublecirculation। Doublecirculation इसे क्यों बोलते हैं वो आगे बात करेंगे। तो जिन लोगों को नहीं पता मैं बता दूं कि हमारे एक important topics की सीरीज चल रही है, वन बाय वन सारे important topics जो भी anatomy and physiology के हैं for B Sc nursing and G N M students, वो सब मैं इसमें कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ जितने मुझसे हो रहे हैं। और काफ़ी ज़्यादा important topics हैं ये। अगर आपने पुराने वीडियोज़ नहीं देखे तो चैनल में Playlist में जाकर आप चेक कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। Blood circulation और the circulatory system is like transportation network in our bodies. Blood circulation या फिर जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है एक तरह का ट्रांसपोर्टेशन है जिसके थ्रू हम ब्लड को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन तक, ठीक है। It includes blood vessels, इसके अंदर ब्लड वेसल्स होती हैं, हार्ट होता है, ब्लड खुद जो है इसमें इन्वॉल्व होता है। This system work together to carry oxygen, nutrients, hormones. ये सिस्टम क्या करता है, एक दूसरे के साथ मिलकर वर्क करता है ताकि कैरी कर सके ऑक्सीजन को, न्यूट्रिएंट्स को, हार्मोन्स को and waste product throughout the body. और जो भी वेस्ट प्रोडक्ट है उसको कहाँ कैरी करके ले जाएगा भाई, वेस्ट प्रोडक्ट को एक्सक्रीट कर देगा, ऑक्सीजन को सेल्स तक पहुँचा देगा, न्यूट्रिएंट्स को बॉडी में सेल्स तक पहुँचा देगा, ठीक है। तो ये इसका काम होता है बेसिकली, आपस में मिलकर वर्क करते हैं। It's super important because it keeps our body in balance. ये हमारी बॉडी को एक बैलेंस बनाने में हेल्प करता है, सपोर्ट करता है डिफरेंट फंक्शंस को, make sure our cells and organs stay healthy, ठीक है। तो ये कुछ था हमारा उसके बारे में कि doublecirculation, Blood circulation क्यों ज़रूरी है, क्या है, फंक्शन क्या है। अभी सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा यहाँ पे। सबसे पहले हम यहाँ पर इस डायग्राम को समझते हैं, ठीक है। सब कुछ समझने से पहले इस डायग्राम पे आते हैं डायरेक्ट। यहाँ पर आपको ये हार्ट दिख रहा है बीच में, ऊपर वाला जो चैम्बर है इसे बोलते हैं राइट एट्रियम, ठीक है, है ना। दोनों, एक राइट, राइट एट्रियम है जो राइट साइड है, एक लेफ्ट एट्रियम है जो लेफ्ट साइड है। नीचे के दोनों कौन से होते हैं, वेंट्रिकल होते हैं। ये मैंने anatomy में पढ़ा है, अगर आपको anatomy हार्ट की नहीं क्लियर है तो प्लीज़ जाके चेकआउट करो, Playlist में मिल जाएगा, बहुत अच्छे से मैंने डिटेल में समझाया है। फिर भी थोड़ा मैं बता देता हूँ। राइट वेंट्रिकल नीचे वाले चैम्बर्स को कहते हैं, राइट साइड जो होता है, और लेफ्ट वेंट्रिकल लेफ्ट साइड वाले नीचे वाले चैम्बर को कहते हैं। चार चैम्बर हार्ट के अंदर होते हैं, दो ऊपर दो नीचे, ठीक है। यहाँ तक सब क्लियर है। उसके बाद अब बात करते हैं कुछ इनके जो इनसे ब्लड वेसल्स कनेक्टेड है उनके बारे में। देखो ये है हमारा एओर्टा, इसे बोलते हैं एओर्टा। यहाँ पर डोर्सल एओर्टा लिखा है, वो भी ठीक है। तो ये एओर्टा क्या होता है, किस चीज़ से कनेक्टेड है, ये हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल से कनेक्टेड है। यहाँ से देखो, यहाँ से ब्लड इस तरीके से जा रहा है, ठीक है। तो ये हमारा किससे कनेक्टेड है? लेफ्ट वेंट्रिकल से कनेक्टेड है। कौन कनेक्टेड है लेफ्ट वेंट्रिकल से? एओर्टा। यहाँ ध्यान से सुनना इस चीज़ को, बहुत कंफ्यूजन होता है नहीं तो। और हमारा जो राइट वेंट्रिकल है, राइट वेंट्रिकल से क्या कनेक्टेड है? ये राइट वेंट्रिकल है, राइट वेंट्रिकल से क्या कनेक्ट होते जा रहा है ऊपर की तरफ? This is called pulmonary artery, ठीक है। पल्मोनरी आर्टरी मतलब पल्मोनरी वर्ड कहीं भी आ जाता है, किस चीज़ से रिलेटेड होता है हमारा? लंग्स से रिलेटेड होता है, ठीक है। तो पल्मोनरी आर्टरी ने क्या किया? हार्ट से अपने अंदर ले लिया। कहाँ से? हार्ट का कौन सा चैम्बर? राइट वेंट्रिकल से। यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद यहाँ पर देखो पल्मोनरी वीन। पल्मोनरी वीन क्या है? पल्मोनरी वीन लंग्स से ब्लड को लेगी और कहाँ पर छोड़ेगी? लेफ्ट एट्रियम में, ठीक है। लेफ्ट वाले ऊपर वाले चैम्बर में जो है पल्मोनरी वीन ब्लड को ट्रांसपोर्ट करती है। तो चार स्ट्रक्चर्स हैं, तीन स्ट्रक्चर मैं समझा चुका, pulmonary artery, pulmonary vein, dorsal aorta. चौथा स्ट्रक्चर हमारा है वेना कावा। वेना कावा या फिर ग्रेट वीन्स भी बोलते हैं इसे। ये किस चीज़ से कनेक्टेड है हमारा? राइट एट्रियम से कनेक्टेड है, है ना। ये यहाँ से जा रहा है, ये किसमें कनेक्टेड है? राइट एट्रियम में। यहाँ तक क्लियर हुआ? राइट एट्रियम से लेफ्ट एट्रियम से कौन कनेक्टेड है ये सब समझ आया होगा, ठीक है। और ये जो है वेना कावा और डोर्सल एओर्टा, ये बॉडी पार्ट्स तक जो है लेकर जाते हैं ब्लड को, and pulmonary artery, pulmonary veins lungs तक लेकर जाते हैं। तो जो भी पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वीन कहीं पे भी नाम आता है, कहने का मतलब ये कि कहीं ना कहीं लंग्स से रिलेटेड है और लंग्स में ले जाना और आना हो रहा है ब्लड का, ठीक है। यहाँ तक आपको थोड़ा समझ आया होगा। उसके बाद अब आते हैं अपने थ्योरी पे। देखो इसमें होता क्या है, डबल सर्कुलेशन का मतलब ये है, देखो डबल सर्कुलेशन वहाँ पर लिखा हुआ है, इसका मतलब ये है कि एक सर्कुलेशन हो रहा है ये ऊपर की तरफ लंग्स से, है ना, हमारे हार्ट का, और एक सर्कुलेशन हो रहा है हमारा बॉडी पार्ट का हार्ट से। तो एक सर्कुलेशन तो ये हो गया जो लंग्स के साथ हो रहा है हार्ट का, और एक सर्कुलेशन हो रहा है हार्ट का बॉडी पार्ट से, इसलिए इसे बोलते हैं डबल सर्कुलेशन, ठीक है। ओके, सो आगे की तरफ बढ़ते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। ये डायग्राम आपको दिख रहा है। अब लंग्स से क्या कनेक्टेड थे? पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वीन कनेक्टेड थे। अब लंग्स क्या करता है, क्या काम होता है लंग्स का? जो भी हमारे बॉडी के अंदर ब्लड होता है उसके अंदर ऑक्सीजन प्रोवाइड कराना काम होता है लंग्स का, है ना। ऑक्सीजन को अपने ब्लड के अंदर डाल देगा, कार्बन डाइऑक्साइड निकाल देगा। तो जो ब्लड ऑक्सीजनेटेड होता है, जिसके पास ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, उसे बोलते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। नाउ ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या होगा, लंग्स से जाएगा कहाँ पर? पल्मोनरी वीन्स में। पल्मोनरी वीन्स के बाद कहाँ जाएगा? पल्मोनरी वीन्स किससे कनेक्ट था? लेफ्ट एट्रियम से, ठीक है। लेफ्ट एट्रियम क्या करेगा? लेफ्ट वेंट्रिकल को ब्लड दे देगा। अब लेफ्ट वेंट्रिकल क्या करेगा? एओर्टा को ब्लड दे देगा, क्योंकि वो तो एओर्टा से कनेक्टेड है, डोर्सल एओर्टा से कनेक्टेड है, ठीक है।
तो अब ये एओर्टा क्या करता है, एओर्टा पूरी बॉडी में सप्लाई कर देता है ब्लड को। अब ये जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड था ना, लंग्स ने भाई क्या किया, ऑक्सीजन दे दी ब्लड को, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहले पल्मोनरी आर्टरी के पास गया, फिर लेफ्ट एट्रियम के पास गया, है ना। ये सब बाद में बात करेंगे, है ना, वॉल्व के बारे में समझाऊंगा मैं फिलहाल। अभी अभी यही देखते हैं कि लेफ्ट एट्रियम के पास गया, लेफ्ट एट्रियम के पास लेफ्ट वेंट्रिकल के पास गया, लेफ्ट वेंट्रिकल के बाद एओर्टा के पास गया। एओर्टा ने पूरी बॉडी में सप्लाई कर दिया। एओर्टा ने कहा मैं पूरी बॉडी में सप्लाई कर दूंगा। अब बॉडी के अंदर क्या हुआ, बॉडी के अंदर सेल्स हैं, सेल्स ने क्या किया भाई, ऑक्सीजन को अपने पास रख लिया, कार्बन डाइऑक्साइड को ब्लड में छोड़ दिया। अब ये कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड यानी कि डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा, मैंने यहाँ पर ब्लू कलर से बनाया है इस वाले साइड को, और इस वाले साइड को थोड़ा रेड कलर से बनाने की कोशिश की है, क्योंकि रेड कलर मतलब कि oxygenated blood and blue colour वाला जो ब्लड है इस वो मैंने डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के लिए किया है। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ जाएगा, वेना कावा के पास जाएगा, है ना। बॉडी ने क्या किया, वेना कावा को दे दिया कि भाई तू ब्लड को रख और जाके हार्ट तक पहुंचा। अब इसने कहाँ, वेना कावा कहाँ कनेक्टेड है, राइट एट्रियम में कनेक्टेड है। राइट एट्रियम कहाँ करेगा ब्लड को, राइट वेंट्रिकल को दे देगा। राइट वेंट्रिकल क्या करेगा, पल्मोनरी आर्टरी को दे देगा, और पल्मोनरी आर्टरी वापस से लंग्स को दे देगा। तो ये पूरी साइकिल चलती रहती है, है ना। अब यही चलता रहेगा, लंग्स प्योरीफाई करता रहेगा और ये आर्टरीज आपस में सप्लाई करती रहेंगी। जो बॉडी के पार्ट्स हैं वो ऑक्सीजन को रख लेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ देंगे, यही सब चलता रहता है। इस प्रोसेस के बीच में कुछ चीज़ें होती हैं, आपको पता होगा हार्ट के अंदर वॉल्स प्रेजेंट होती हैं हमारे। मैं आपको एक डायग्राम में दिखा देता हूँ, ये वाला हमारा डायग्राम है। इस डायग्राम में आप देख सकते हो कि हार्ट के अंदर कुछ वॉल्व्स प्रेजेंट हैं। वॉल्व क्या होता है पहले तो मैं बता दूं, वॉल्व ना एक तरह का गेट होता है जो एक ही साइड में जो है खुलेगा, है ना। मतलब ब्लड अगर ऐसे जा रहा है ना तो वो तभी खुलेगा, अगर ब्लड ऐसे जाने लगा तो वो वॉल्व बंद हो जाएगा, उल्टे डायरेक्शन में ब्लड को नहीं जाने देता, एक ही डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है। नाउ ये हमारे वॉल्व होते हैं जहाँ जिसमें आर्टरी से वेंट्रिकल तक ब्लड जाता है, ये हमारे वॉल्व है, ये और ये, ठीक है। तो दो वॉल्व होते हैं हमारे पास, एक होता है बाइकस्पिड और एक होता है ट्राइकस्पिड, है ना। बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड वॉल्व मैंने anatomy में ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है। तो यहाँ से यहाँ तक जाएगा ब्लड और ये ओपन हो जाएगा। जब यहाँ से यहाँ ब्लड आएगा वेंट्रिकल, उससे एट्रियम से वेंट्रिकल में आएगा तो ये ओपन हो जाएगा। ये वाले होते हैं सेमी ल्यूनर वॉल्व, ठीक है। ये वाली जो वॉल्व है ये सेमी ल्यूनर वॉल्व होती है, और एक और वॉल्व होती है सेमी ल्यूनर जो एओर्टा में प्रेजेंट होती है, यहाँ प्रेजेंट होती है वो, है ना, वो दिख नहीं रहा इस डायग्राम में। तो चार वॉल्व होती है हमारी, दो तो एट्रियो वेंट्रिकुलर, है ना, एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में, और दो यहाँ पर जो सेमी ल्यूनर होते हैं, एक और दो। ये क्या होते हैं, ये ओपन होती है क्लोज होती है, ओपन होती है क्लोज होती है, जब ब्लड जो है हमारा सर्कुलेट होता है। तो वही मैंने वहाँ पर यही चीज़ें मैंने वहाँ पर डायग्राम में लिखा हुआ है।
यहाँ पर मैंने लिखा है, जब लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल पे ब्लड जाएगा तो बायकस्पिड एवी वॉल्व, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व के थ्रू होके जाएगा। जब लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में ब्लड जाएगा तो एओर्टिक सेमील्यूनर वॉल्व के थ्रू जाएगा। जब राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में जाएगा तो ट्राइकस्पिड एवी वॉल्व, दोनों एवी वॉल्व में देखो, ये भी एवी वॉल्व है और ये भी एवी, यानी कि एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में, ठीक है। बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड इसका नाम है। ये पल्मोनरी सेमिलुनर वॉल्व के थ्रू जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ था हमारा स्ट्रक्चर और ये सर्कुलेशन था। अब बात करते हैं डायरेक्ट थ्योरी पे, क्या लिखा है यहाँ पे। तो पहले लिखा है सिस्टमिक सर्कुलेशन। ना व्हाट इज सिस्टमिक सर्कुलेशन, देखो ये जो हार्ट से नीचे वाला है ना पार्ट पूरा, जो क्या कर रहा है, बॉडी पार्ट्स तक लेकर जा रहा है ब्लड को, इसे बोलते हैं सिस्टमिक सर्कुलेशन। एंड जो भी ऊपर वाला स्ट्रक्चर है ये हमारा पल्मोनरी सर्कुलेशन होता है, ठीक है। ओके, सो सिस्टमिक सर्कुलेशन की बात करते हैं, लेफ्ट एट्रियम से स्टार्ट करते हैं। लेफ्ट एट्रियम ने क्या किया, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लिया कहाँ से, लंग्स से। Enter the left left atrium through the pulmonary veins, pulmonary veins के थ्रू। नाउ लेफ्ट वेंट्रिकल में क्या होता है, द लेफ्ट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट, ऊपर वाला जो चैम्बर है कॉन्ट्रैक्ट करेगा और क्या करेगा, नीचे वाले चैम्बर में ब्लड देगा। नीचे कौन है, लेफ्ट वेंट्रिकल है। तो अभी हम बात कर रहे हैं सिस्टमिक सर्कुलेशन की, इसलिए खाली लेफ्ट की बात कर रहे हैं। जो राइट साइड वाला हमारा सर्कुलेशन है वो राइट साइड वाला सर्कुलेशन हमारा पल्मोनरी सर्कुलेशन है, ठीक है। नाउ लेफ्ट वेंट्रिकल ने क्या किया भाई, कॉन्ट्रैक्ट, उसने लेफ्ट एट्रियम ने ऊपर वाले चैम्बर ने कॉन्ट्रैक्ट किया, फोर्स किया ब्लड को इनटू द लेफ्ट वेंट्रिकल। उसके बाद ब्लड कहाँ जाएगा, एओर्टा में जाएगा। एओर्टा में क्या होता है, left ventricle contracts and pushing oxygenated blood into aorta. अब ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या है, वेंट्रिकल से एओर्टा में गया, ठीक है, जो कि क्या है, बहुत बड़ी आर्टरी है, लार्जेस्ट आर्टरी है। नाउ आर्टरीज में जाएगा। एओर्टा ने क्या किया, छोटी छोटी आर्टरीज को दिया। Aorta branches into small arteries, अलग अलग ब्रांच बना लेता है एओर्टा अपनी छोटी छोटी आर्टरीज की, carrying oxygenated blood to various part of the body. Aorta ने क्या किया भाई, एओर्टा ने लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड लिया, ऑक्सीजनेटेड ब्लड लिया और आ, आगे जाके डिवाइड हो गया छोटी छोटी आर्टरीज में। वो आर्टरीज कहाँ तक गई, दूसरे ऑर्गन्स तक गई बॉडी के अंदर, ठीक है। और आर्टरीज क्या हुआ, arteries further divide into smaller vessels, जिन्हें हम क्या कहते हैं, आर्टीरियोल्स। आर्टरीज भी आगे डिवाइड हो गई आर्टीरियोल्स में, ठीक है। Regulating blood for flow to specific tissues, ठीक है, टिश्यूज तक ब्लड पहुंचाने के लिए क्या हुआ, बहुत छोटी छोटी ब्लड वेसल्स में डिवाइड हो गया ये। उसके बाद और आगे डिवाइड हो गया आर्टीरियोल्स लीड टू कैपिलरीज, और ज़्यादा डिवाइड होने के बाद इसने कैपिलरीज बना ली, tiny blood vessels where nutrient and gas exchange occur. अब यहाँ पर क्या होगा, न्यूट्रिएंट और गैस एक्सचेंज होगा कहाँ पे, टिश्यूज़ के बीच में, सेल्स के बीच में, ठीक है। सेल्स ने और टिश्यूज़ ने क्या किया, कार्बन डाइऑक्साइड वापस दे देंगे इन्हें।
तो वहाँ पर ही क्या होगा, वीन्स भी प्रेजेंट होंगे। तो ये कैपिलरीज क्या करेगी, एक वहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेगी जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगा, इनटू द वेन्यूल्स, है ना, वेन्यूल्स में लाके खड़ा कर देगी, कलेक्टिंग डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ठीक है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कलेक्ट करके ये छोटी छोटी कैपिलरीज वेन्यूल्स नाम के स्ट्रक्चर्स में डाल देगी। वेन्यूल्स मर्ज हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे और बनाएंगे क्या, वीन्स। अब वीन्स क्या करेगी, ट्रांसपोर्ट करेगी deoxygenated blood back to the heart. ये वीन्स क्या करेंगे, वापस हार्ट तक ब्लड पहुंचा देंगी। अब कैसा जाएगा, सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा के थ्रू। सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा क्या करेगी, हार्ट में जाकर ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड दे देगी। Veins join to form the superior and inferior vena cava, returning deoxygenated blood to the right atrium. ठीक है, लेफ्ट वेंट्रिकल ने एओर्टा को दिया था, एओर्टा से ब्लड आया, है ना, एओर्टा डिवाइड हुआ, डिवाइड हो गया आर्टरीज, आर्टीरियोल्स बना, टिश्यूज तक पहुंचाया, टिश्यूज ने कार्बन डाइऑक्साइड दे दिया, कार्बन डाइऑक्साइड ले लिया किसने, वीन्स ने, वेन्यूल्स ने। वेन्यूल्स आगे जाके जुड़ गए, जुड़ के क्या बनाया, वीन बनाया, और वीन्स आगे जाके किसे दे देते हैं ब्लड, सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा को। सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा ने कहाँ पर रिटर्न किया, राइट एट्रियम में रिटर्न किया। ठीक है, नाउ पल्मोनरी सर्कुलेशन की बात करते हैं। तो ये हमारा क्या था, सिस्टमिक सर्कुलेशन था, जो सिस्टम तक ब्लड लेके जा रहा था। अब पल्मोनरी सर्कुलेशन में क्या होता है, राइट एट्रियम ने की बात करते हैं तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या था, बॉडी से, बॉडी से एंटर हुआ था राइट एट्रियम में, है ना, मैंने अभी बताया राइट एट्रियम में आया था, किसके थ्रू आया था, सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा के थ्रू। राइट वेंट्रिकल में क्या होगा, अब एट्रियम ने क्या करेगा, एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करके क्या करेगा, वेंट्रिकल तक ब्लड दे देगा। ठीक है, वेंट्रिकल में ब्लड आ जाएगा। Now the right ventricle contract, अब राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, नीचे वाला चैम्बर कॉन्ट्रैक्ट करेगा, sending deoxygenated blood to the lungs, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स तक पहुंचा देगा through the pulmonary artery, pulmonary artery के थ्रू। ठीक है, अब कहाँ क्या हुआ, लंग्स तक आ गया ब्लड, है ना। In the lungs blood releases carbon dioxide, lungs में आते ही जो है ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर देता है and picks up the oxygen through the exchange of gases in the pulmonary capillaries, है ना। ऑक्सीजन को रख लेगा, कार्बन डाइऑक्साइड को, सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड को लंग्स अपने पास रख लेगा, ऑक्सीजन को कैपिलरीज के अंदर दे देगा। अब क्या होगा, लंग्स से जुड़ी होती है पल्मोनरी वीन्स, तो जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो वापस से रिटर्न हो जाएगा हार्ट के थ्रू, है ना, हार्ट में through pulmonary veins, pulmonary veins के थ्रू जो है हार्ट में ब्लड आ जाएगा, और हार्ट में कहाँ आएगा, लेफ्ट एट्रियम के पास आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा साइकिल एंड हो जाता है। और लेफ्ट एट्रियम क्या करेगा आगे, वो तो पता ही है आपको, लेफ्ट एट्रियम वापस से क्या करेगा, लेफ्ट एट्रियम वापस से कॉन्ट्रैक्ट करेगा, यहाँ पर स्टार्ट हो जाता है फिर दोबारा लेफ्ट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करके लेफ्ट वेंट्रिकल को देगा, और ये साइकिल चलती रहेगी। तो आज का जो था हमारा ये टॉपिक वो यहाँ पर समाप्त होता है।
इसमें हमने आज क्या पढ़ा, doublecirculation या फिर Blood circulation भी आप इसे बोल सकते हो, ये हमने पढ़ा। आई होप आपको वीडियो क्लियर हुआ होगा। आप पॉज करके नोट्स भी बना सकते थे। अगर आपने नहीं भी बनाया कोई दिक्कत नहीं है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा। और आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, कार्डियक साइकिल समझेंगे उसमें।